जैसा कि आप सब जानते कि recently government ने जो हमें scholarship, मतलब हमारा scholarship fund release किया था, लेकिन कुछ लोगों की वज़ा से unfortunately कि हमें वो हमारी scholarship मिली ही नहीं है, वो क्यों कि कुछ irresponsible लोगों की वज़ा से हमारे form reject कर दिये गे हैं, जब कि हमारे documents पे कोई भी fault नहीं था, जब हम लोग अपने formalities पूरी करते हैं, आप लोगों को hand out करते हैं, तब तक तो हमारे forms ठीक होते हैं, आप एक हाथ से form लेते हो, दूसरे हाथ से 200 rupees extra लेते हो, वो किसलिए लेते हो आप, हमारे form reject करने के लिए आप लेते हो, हाँ, आप लोगों ने form हमारे, उन documents में तो कोई fault नहीं था, वो fake नहीं था, आज हम आप से concern कर रहे हैं, प्रिंस्पल से concern कर रहे हैं, college के, वो बोर हैं के हम कुछ नहीं कर सकते हैं, आप नहीं करोगे तो कौन करेगा, आप लोगों को आपकी responsibilities कब पता चलेंगे, आप एक एक लाख रुपिया salary किस बात की लेते हो, चेर्स पर बैठ के सिर्फ पैशन दिखाने के लिए, attitude दिखाने के लिए, हमें हमारा हक within days मिलना चाहिए, otherwise हमें कोई और step अठाना पड़ेगा, हम financially इतने sound नहीं हैं कि हम लोग अपने, ये scholarship हमारे educational purpose के लिए बहुत ज़रूरी है, इसके बगएर हमारी education possible ही नहीं है, लेकिन पीछे से funds सो आता है, लेकिन आप कुछ corrupt लोगों की वज़े से हमें हमें हमारा हक नहीं मिलता है, आहर ऐसा कब तक चलेगा, किस खुशी में आप ने हमें हमें हमारी scholarship नहीं दिये, हमें हमारी scholarship चाहिए, बस हम लोग इतना खर्च करके, मतलब इतने documents हम तियार करते थे, फॉर्मैलिटी पूरी करके हम लोग उपर से, आप लोग आगे से ऐसा करते हैं, आप लोगों से आज हम कंसांट करें, तो आप लोग अपनी responsibilities मतलब आप एक दूसरे पर बिलेम करते हो, हमें बोलते हो कि आप आज तक तो हमारे documents नहीं थे, उनमें तो कोई फॉल्ट नहीं था, आज आज आप क्यूं बहु हो रहे हो, हमें हमारी scholarship मिलनी चाहिए बाद, कॉलेज इंतजामियों जो भी हैं, वो सब इसमें इन्वाल्व हैं, उन लोगों की कोथाईयों की वज़े से, उन लोगों की irresponsibility की वज़े से, हमें हमारी scholarship नहीं हो, इसके लिए में responsible नहीं हो, आप नहीं हो तो और कॉन है, हमें बताओ ना हम कहां जाएं, आज government का order है कि आप लोगों की मजबूरी नहीं हमें गर से निकलने पर मुझबूर किया है, हम लोगों की मुझबूरी नहीं नहीं करेंगे तो और क्या करेंगे, हमें हमारी scholarship चाहिए आप लोगों को जो बी कुछ हुऊ वह आप लोगों की गलतीहों की वज़गे से हमारे रापुमेर्स में कोई फॉल्ट नहीं थाूड़ नहीं था आप लोगों ने खुद किया फोटोग्राफ किसी और का चिपका है वो रेजेक्ट नहीं होता तो और क्या होता। 26 students के फॉर्म इनकी इर्रिस्पॉंसिबल्टी की वज़ा से वो रिजेक्ट किये गए अभी तो हमें हमारे पास ना हमारी हार्ट कापी है ना हमारे पास कुछ है इनका मतलब फॉर्म नंबर भी नहीं है वो इस वज़े से किम के तीन महीने पहले हमने अपने फॉर्म मतलब ने सब्सक्राइब करेंगे लेकर इन लोगों की जल्द बाजी की वज़े से हमारे फॉर्म रिजेक्ट हो गारी मेसेज है कि हमें हमारे स्कॉलर्शिप हमारा हक चाहिए हमारे साथ इंजस्टिस क्यों इन लोगों की वज़े से हम लोगों को बहुत सफर करना पड़ता है हम लो जो आप जो आप देना थेंक यू देखिए इस कालशिप फार्म रद करने का कालेज के पास को यह थाटी नहीं होती है यह स्कालशिप फार्म जो है यह आनलाइन बरे जाते हैं उसके बाद जो एजन्सी है जैसे यह मेरे ख्याल से भारी सिपीकिंग स्काललशिप की बाद कर रहें आप तो यह एजन्सी ने फार्म रिजक्ट किया हों के कालेज ने नहीं किया है यह आनलाइन अपलोड किए जाते हैं तो आपलोड करने के बाद वहां पे जो पहाडी बौर्ड वाले हैं वो सुकूटनाईज करते हैं तो उसके बाद पता चलता बजल हा हूँ कि असली है यह नाँ कली ही है हमारा जो होता है सिर्फ involve वैरिफाइग करने का आ ओनी पहली बात है कि मैं प्रिंस्पिल नहीं हूँ हमारी कालज में अभी प्रिंपल है नहीं तो मैसेज यही है कि हम देखेंगे इनका रिकाड क्या है किस वजे से वर्म रिजेक् करेंगे वो बताएंगे कि असली वाजा क्या है